C.I.E.T. and C.E.R.T. द्वराप प्रस्तुत हैं कक्षा तीन के छातरों के लिए कारिक्रम बुद्धू होशिया दोस्तों बहुत पुरानी बात है किसी गाउं में एक बुढिया रहती थी उसके दो बेटे थे भूंदू और चतुरी चतुरी भ़ा होश्या था और भूंदू भूंदू बड़ा ही बुद्धू था एक दिन की बात है भूंदू कहीं जा रहा था रास्ते में उसे एक आदमी मिला वो आदमी भूंदू को अच्छी तरह जानता था उसने भूंदू से कहा भूंदू, ओ भूंदू, एक बात तो बता भौंदू ने कहा क्या बताऊं आदमी बोला तुम्हाई मा के दो बेटे हैं एक तो चदुरी है दूसरा कौन आदमी की बात सुनकर भौंदू बढ़ा सकराया उसने काफी सोचा लेकिन उसकी समझ में कुछ नहीं आया उसने आदमी से कहा आका दुबारा पूछो मैं तुम्हारी बात समझ नहीं पाया उस आदमी ने अपनी बात दुबारा कही भौंदू बूजो एक पहली तुम्हारी मा के पेटे दो एक चदुरी दूजा कौन भौंदू ने खुब सोचा खुब सोचा लेकिन वो समझ न पाया कि उसकी मा का दूसरा बेटा कौन है अच्छा बच्चो तुम तो जानते हो न कि भौंदू की मा का चदुरी के अलावा दूसरा बेटा कौन है हाँ हाँ जरा बताओ तो भौंदू की मा का दूसरा बेटा कौन है तो जरा जोर से बोलो हाँ भूंदू की मा का दूसरा बेटा अरे भूंदू ही तो है लेकिन जरा सुनो तो भूंदू राम ने क्या कहा ये तो बड़ी मुश्किल परेली है काका तुम ही बताओ मेरी मा का दूसरा बेटा कौन है भूंदू राम की बात सुनकर वो आदमी खूँ भसा फिर हस्ते हस्ते बोला अरे बुद्धू अपनी मा का दूसरा बेटा तू ही तो हुआ भूंदू हस्ता हुआ ही ही करता पहां से चला गया बस उस दिन से भूंदू को देखते ही गाउवाले गाने लगते भूंदू बूजो एक पहेली तुम्हारी मा के बेटे दो एक चतुरी दूजाकान एक दिन की बात है भूंदू जी घर में अकेले गी थे बुढ़िया और चतुरी किसी की शाजी में पड़ोस के गाउँ में गये थे आंगन में एक मिट्टी के बरतन में चाज रखी थी तभी भैंस का पाड़ा वहाँ आ पहुँचा मिट्टी के बरतन में भरी चाज देखकर पाड़ा चाज पीने लगा बरतन का मुँ बहुत चोटा से था चाज पीते पीते पाड़े की गर्दन बरतन में फस गई गर्दन फसने से पाड़ा कबर आ गया और लगा आंगन में दोड़ने भागने भूदू ने बड़ी मुश्किल से पाड़े को पकड़ा पकड़ कर उसने पाड़े को खूटे से बांज दिया फिर बैठ कर सूचने लगा पाड़े को बरतन से कैसे छुड़ाय जाए हैं तंडा माल कर बरतन को तोड़ देता हूं नए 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 ऐसे तो मज का फूट जाएगा अजी मैं पाड़े की गरदन का देता हूं वावई भूदू क्या बात है तुम्हारी कितना अच्छा उपाए है और पस भूदू ने खुश होकर कुलहारा उठाया और धमाग से पाड़े की गरदन पर मारा कुलहारा लगने से बरतन तो तूटकर तुकड़े तुकड़े हो गया पाड़े की गरदन में थोड़ी चोट लग गई पाड़ा जोर जोर से रमाने लगा पाड़े के रमाने और बरतन पूटने की आवाज सुनकर पड़ोसी वहां आ गए बड़ी मुश्किल से उन्होंने भूंदू के हाद से पुलाड़ा जीना और पाड़े की जान बचाए शाम को जब बुढ़िया और चतुरी घर लोटे तो भूंदू की कर्टू देखकर उन्हें बहुत घुसा आया बुढ़िया ने घुसे में भूंदू की खुमरमत की खुमरमत की ये तो थी बुढ़ू भूंदू की कहानी अब सुनो चतुरी की हुश्यारी की बात एक बार चतुरी ने सोचा खेती की जाए लेकिन खेत जोतने के लिए उसके पास हल और बैल तो थे ही नहीं फूद फूद समझ कर चतुरी ने एक काम किया उसने लोगों को बताया भई घर में रखने से तो चोरी होने का डर रहता है मैंने अपनी मा के गहने एक बकसे में रखकर खेत में गार दिये हैं बस अब मुझे किसी बात की चिंता नहीं है गाओं में चार चोर भी रहते थे उन्होंने जब चतुरी की बात सुनी तो वो मन ही मन बड़े कुश हुए रात को अंधेरा होते ही वे चतुरी के खेत की ओर चल दिये उन्होंने खेत को चारों कुणों से खोदना शुरू कर दिया चोर फावड़े चलाते जाते और सोशते जाते अब मिला बकसा अब मिला आखिर खोदते खोदते खेत पूरा खुद गया लेकिन चोरों को बकसा न मिलना था सो न मिला सुबह होते ही चोर भाग गए कैसे बुद्धू बन गए चोर मिलकर हूब लगाया जोर खोदा हूब उन्होंने खेत परबकसे का मिला नवेद चोर बुद्धू तो बन गए थे लेकिन उन्होंने सैसला किया कि चतुरी को मज़ा चखाएंगे अगले दिन चोर फिर चतुरी के घरजा पहुँचे उनकी फुस फुसा हट सुनकर चतुरी जाक पड़ा उसने ध्यान से सना एक चोर कह रहा था और एक कल्दो हमें बुद्धू बना कर चतुरी ने अपना खेट मुफ्त में खुदवा लिया लेकिन आज हम उसे मज़ा चखाएंगे हम घर में खुस कर उसकी होब पिताई करेंगे लेकिन चतुरी डरा नहीं उसने एक उबासी ली और बोला ओफो ये गेहनों का बकसा भी आफ़त बन गया है कल उसे चुराने के चक्कर में किसी ने खेट ही खोच जाला आज मैंने उसे कुए में डाल दिया है देखता हूँ वहां से कोई उसे कैसे चुराता है ये कहकर वो सो गया हाँ है ऐसे इधर चोरों ने चतुरी के खेट में पहुचकर कुएं से पानी निकालना शुरू कर दिया वे सुभा तक कुएं से पानी निकालते रहे निकालते रहे लेकिन बक्सावा होता तो मिलता न कुएं से निकला बस कीचर और पानी आखर चोरों की समझ में आ गया कि चतुरी उन्हें बुद्धू बना रहा है उसमें मुप्त में उनसे खेट खुदवा कर सिच्वा लिया है वे चतुरी को कोस्ते हुए अपने घर चले गए बोदू राम का भाई चतुरी चतुरी चंद बढ़ा होशियार उसकी मा का बक्सा देखो चुरा न पाए चोर चार हाँ चतुरी ने अपनी होश्यारी से चोरों से अपना खेट खुदवा कर सिचाई भी करवाली फिर वो गेहूं के बीज लाया खेट में गेहूं बोकर चतुरी ने बड़ी होश्यारी से उनकी देख भाल की उसके खेटों में खुब पसल हुई खुब पसल हुई चोर भी समझ गए कि चतुरी बहुत होश्यार है वो तो उल्टा हमें बुद्धू बना देगा फिर वे कभी चतुरी के घर चोरी करने नहीं गए अब भई तुमने बुद्धू भोंदू और होश्यार चतुरी की कहानी तो सुमदी आओ अब हम भोंदू और चतुरी का गाना गाएं एक खलर का भोंदू राम बड़े अनोखे उच्चे काम उध्धी से कुछ काम न लेता हर कोई उसको बुद्धू कहता भोंदू राम का भाई चतुरी चतुरी चंद बड़ा होश्यार उध्धी से सब काम वो करता तभी तो चतुरी वो कहलाता प्रस्तोती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत